हलो फ्रेंट्स, मॉमेंट्स इस किचिन में आपका एक बार फिर से स्वागत है फ्रेंट्स, आज हम शिवरात्री स्पेशल एक पाग लेकर आए हैं जिसका नाम है सिंगाडे के आटे का और कौन का पाग आए इसको शुरू करते हैं इसके लिए हमने एक कुछ मेवा ली है और इसके साथ ही हम ये सिंगाडे का आटा लेंगे ये लगबग तेड़ सो कुराम सिंगाडे का आटा है और ये कुछ मेवा है ये 50 g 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 दो चप मज़ के करीब गी डालेंगे गी हमारा हलका सा गरम हो जाएगा तो हम सबसे पहले मखाने भूनेंगे फ्रेंट्स मेवा को हमें स्लो आज पर ही भूनना है यह मखाने हमारे भून गए है अब हम इसमें थोड़ा गी और बढ़ा देंगे और पाकी की मेवा भी हम इसमें डाल के भून लेंगे यह हमने काजू बादाम इनको हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे यह काजु बादाम भून गए हैं हमने निकाल लिये हैं अब हम इसमें किश्मिश डाल देंगे किश्मिश को भी हम भून लेंगे इनको भी हमें सलो आज पर ही भूनना है किश्मिश हमारी भून गई है अब इनको हमने प्लेट पर निकाल लिया है अब हम थोड़ा सा घी और बढ़ा देंगे अब हम गौन भून लेंगे Friends, हमें गौन को थोड़ा थोड़ा करके भूनना है सारी गौन एक साथ नहीं डाल देंगे यह हमने थोड़ी सी गौन दाल दी है और इसको हम slow आज़ पर ही भूनेंगे फ्रेंड्स गौन का हमें ध्यान रखना है कि इसे हमें slow आज़ पर ही भूनना है अगर हम तेज आज़ पर इसे भून लेंगे तो ये उपर से भून जाएगी और अंदर कच्छी रह जाएगी जो कि दात में छिपकेगी ये देखिए ये फूल गई है ये गौन हमारी पग गई है ये गौन भून गई है इसी तरीके से हम सारी गौन भून लेंगे अब हम कढाई को एक साफ कपड़े से अच्छे से पोश लेंगे इसमें हम और थोड़ा सा देशी गी डाल देंगे अब हम सिंगाडे के आटे को भूनेंगे ये सिंगाडे का आटा हमने डाल दिया है इसको हमें स्लो आच पर भूनना है जब तक ये हलका गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक हमें इसको इसी तरीके से भूनना है अब ये आटा हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है अब हम इसमें ये जो मेवा है इसको हमने दरदरा पीस लिया है मिक्सी में इसको डाल देंगे और आठे के साथ हमें इस मेवा को थोड़ा सा भून लेना है गौन को भी हमने मिक्सी में दरदरा पीस लिया है इसको भी हमें इसी में डालना है और डालके हम इसको अच्छे से भून लेंगे ये आठा और मेवा हमारी अच्छे से भून गई है अब हम इनको एक प्लेट पर निकाल लेंगे और अब इसके लिए हम एक चाशनी तयार करेंगे यह हमने कडाई में पानी डाल लिया है यह एक चमचा या पॉन कप के करीब पानी है उतना पानी लेंगे हम और उसमें यह चीनी डाल देंगे चीनी को हम मेल्ट होने देंगे चीनी हमारी मेल्ट हो गई है ये देखिए बिलकुल भी क्रिस्टल नहीं है इसमें अब हम कड़ाई में आटे और मेवा को दुबारा से गरम कर लेंगे हलका सा ये गरम हो जाएगा फिर इसमें हम जो हमने चाशनी तियार की थी वो चाशनी इसमें डाल देंगे हमें चाशनी एक तार की या दो तार की नहीं चाहिए हमें थोड़ी सी चिपचिपी चाशनी चाहिए क्योंकि हम बैटर के साथ भी चाशनी को पकाएंगे इसलिए हमने कोई तार चेक नहीं किया है इसमें अब हम मिक्शनर को चाशनी में बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 5-7 मिनद तक इसको दिमी आज पर इसी तरीके से चलाकते हुए पकाएंगे हम इस मिक्शनर को तब तक पकाएंगे जब तक ये जमने वाली कंसिस्टेंसी पर ना आ जाए ये हलका सा गाड़ा होने लग गए अब इस स्टेज पर हम इसमें देशी घी डाल देंगे जितना भी बचा हुआ देशी घी था वो हमने डाल दिया है और इसके साथ ही हमने वो वाला घी भी इसमें डाल दिया है जिसमें हमने अपनी मेवा प्राई की थी और जो बच गया था और इलाइची कूटकर हमने इसमें मिक्स कर दी है अब हम इसको एक बार फिर से चला देंगे और अब इसकी consistency जमने वाली हो चुकी है तो हम इसको 2-3 मिनट तक और पकाएंगे अब ये जमने की consistency पर आ गई येbbe हम इसको किसी ट्रे में या प्लेट पर जमा लेंगे इस तरीके से और इसके पीसिस कट कर लेंगे बर्फी की शेप में या आप जैसा भी शेप देना चाहें यह हमने पाक के बर्फी की शेप में कट कर लिया है यह देखिए यह सारे पीसे हमने कट कर लिए हैं एक पीस हम आपको निकाल के दिखाते हैं यह देखिए कितना बढ़िया बना है यह इसको आप शिवरातरी पर जरूर बनाएं इसको हम वरत में भी खा सकते हैं अब इनको हम प्लेट पर निकाल लेंगे यह देखिए कितनी बढ़िया वरत की रेसिपी तयार हो गई और यह खाने में टेस्टी होने के साथ साथ यह बहुत ही हेल्दी भी है आप इसको घर में जरूर ट्राई करें फ्रेंड्स अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो अगर आपको आज की ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू फॉर वाचिंग